The very important part in this, जो कि बहुत ही आसान है, that is fundamental theorem of arithmetic. Fundamental theorem of arithmetic में आपको दो चीजें देखने को मिलेंगी, that is factor tree and composite number. अब फैक्टर ट्री कैसे रहने वाला है वो दिखा देता हूँ। देखो फैक्टर ट्री मतलब ज़्यादा कुछ है नहीं। सपोज यहाँ पे एक आपको नंबर दिया है, ओके, उसका आप, अ, जो भी जैसे कि आप डिवाइड करते हैं तो जो आपने डिवाइड किया वो इसमें आ जाएगा और फिर बाकी का जो बचा हुआ है जो भी जैसा है वो इस तरीके से फैक्टर ट्री बनता जाएगा। इस तरीके से जो है ये फैक्टर ट्री होने वाला है, राइट। इस तरीके से कुछ फैक्टर ट्री होने वाला है आपका। उसके बाद जो अगली चीज आती है वो है कंपोजिट नंबर्स। कंपोजिट नंबर्स के साथ एक थ्योरम है, आप एक बोल सकते हो एक स्टेटमेंट है जो कि इस fundamental theorem of arithmetic में हम पढ़ने वाले हैं, राइट। और उसी से रिलेटेड फिर ये factor tree and all other things are there.